Operating cycle. वीडियो रुक गई, एक बार चेक करिए। मेरे पास तो सब कुछ क्लियर है, वीडियो रुकने का तो मतलब बनता नहीं, मेरे पास तो क्लियर दिख रहा है। वैसे कोई दिक्कत आए तो बता दीजिएगा। हाँ जी, ध्यान दीजिए, बहुत छोटा सा चैप्टर है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये वाला चैप्टर जो हम करने जा रहे हैं और जो इससे पिछला चैप्टर था, आपस में दोनों कनेक्टेड होके क्वेश्चन बनेगा एग्जाम में। सर इस चैप्टर में क्या सीखेंगे? सर क्वालिटी सही नहीं आ रही, एक बार आप चेक करिए, वहां पे क्वालिटी कंट्रोल का भी ऑप्शन है। वीडियो क्लियर है बताइए फटाफट मुझे। अब एक बार यहाँ जो बच्चे बैठे हैं जिनको एक्सेस है देखना, क्लियर आ रही है वीडियो? क्लियर है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ओके। नाम क्या है हमारा? operating cycle चैप्टर का। अब देखो working capital जो है ना, ध्यान से सुनिएगा, उसको लिंक करिएगा कि ये चैप्टर कैसे एग्जामिनर लिंक करेगा। हमारा वैसे नॉर्मली working capital, जो working capital है, working capital में हमने लास्ट क्लास में, बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा, लास्ट क्लास के अंदर हमने क्या देखा था कि एस्टिमेटेड working capital, यही देखा था सर। एस्टिमेटेड working capital में आपने हर बार मुझे एक अमाउंट फाइंड करके दिखाया था कि सर working capital ये है, working capital ये है, अमाउंट फाइंड करके दिखाया था। लेकिन उसमें ये नहीं बताया कि ये अमाउंट आपको कितने दिनों के लिए चाहिए। मान लेते हैं आपने पांच लाख रुपए अमाउंट फाइंड करके दिखा दिया कि सर working capital, लेकिन ये पांच लाख रुपए कितने दिनों तक की जरूरत को पूरा करेगा, टाइम फैक्टर नहीं था। सपोज करिए एक एग्जांपल लेता हूं, मैंने रॉ मटेरियल लिया, ठीक है ना, रॉ मटेरियल लिया। रॉ मटेरियल को लेने में सबसे पहले एक सप्लायर होगा। आप चेन को देखिएगा किस तरीके से चेन बनता है। सबसे पहले कौन होगा? सप्लायर।
जो ये सप्लायर है हमारा, सप्लायर हमें क्या देगा? रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल लेते ही मैं क्या करूँगा, उसको मैं कन्वर्ट करना स्टार्ट कर दूँगा। रॉ मटेरियल लेते ही मैं क्या करूँगा, उसे कन्वर्ट करूँगा। कन्वर्ट का मतलब मैं सिंपली बोलूं आपको तो मैं डब्ल्यू आई पी करूँगा। कन्वर्जन में डब्ल्यू आई पी होगा। तो सर ये जो कन्वर्जन करोगे, डब्ल्यू आई पी करोगे, और आप चल रहे हो कहाँ से कहाँ तक? सर आप जो चल रहे हो यहाँ पे नॉर्मली यहाँ से यहाँ तक की दूरी को तय करने में समय लगता है। ऐसा नहीं है रॉ मटेरियल लाया, मैं फैक्ट्री की बात कर रहा हूँ, बहुत छोटे स्केल की बात नहीं कर रहे हैं हम, बहुत बड़े स्केल की बात कर रहे हैं, जहाँ पे के टन्स में प्रोडक्ट तैयार होते हैं, लैक्स नंबर में तैयार होते हैं। तो वो थोड़ी है कि एक प्रोडक्ट बनाएगा, दो बनाएगा, वो तो एक ही बार बनाएगा। मैंने रॉ मटेरियल खरीदा, खरीदने के बाद यहाँ कन्वर्जन में जाने के बाद जैसे ही कन्वर्जन करेंगे, अगला स्टेप हमारा रहेगा, चलो उसको क्या कर दें, फिनिश कर देते हैं, ठीक है ना। किसमें कन्वर्ट कर दिया मैंने? फिनिश गुड्स। तो आप मुझे बताइए, क्या यहाँ से यहाँ तक आने में भी एक समय लगना है? हमने सामान खरीदा, उसको कन्वर्ट किया, वहाँ भी कोई टाइम लगेगा। कन्वर्ट होने, कन्वर्ट होने में टाइम लगा, उसके बाद फिनिश गुड्स में भी टाइम लगा होगा। फिनिश गुड्स के बाद आप इसे क्या करेंगे पता है? आप इसे सेल्स करना चाहेंगे, करेक्ट? क्या सेल्स भी एकदम से कर पाओगे आप? नहीं कर पाओगे सर, यहाँ से यहाँ तक में भी टाइम लगेगा, सेल्स तो कर नहीं पाओगे एकदम से। आपने माल बना लिया और आप बेच दोगे क्या? इतना पॉसिबल है क्या सामान बेचना? माल बेचा, उसके बाद आपको फिर से देखा जाए तो आगे का टाइम, जब माल बेचोगे, कैश बेचा तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपने क्रेडिट पे बेच दिया, डेटर को बेचा अगर आपने, अगेन यहाँ पे सामान बेचने के बाद पैसे रिसीव करने में टाइम हो गया। लास्ट स्टेज आपका ये है, यानी आप जब रॉ मटेरियल यहाँ पे मान लेते हैं कि आपने हजार करोड़ रुपए का रॉ मटेरियल खरीदा, तो इसका मतलब बेचने में आपने, मानते हैं कि आपने 1500 करोड़ का रॉ मटेरियल बेचा है, मान लिया हजार करोड़ का, लेकिन हजार करोड़ को 1500 करोड़ तक ले जाने के बीच में फासला है, समय लगेगा इसमें। मान लेते हैं कि यहाँ से यहाँ तक कन्वर्जन में 10 दिन, मान लीजिए कन्वर्जन में 10 दिन, मान लीजिए कन्वर्जन तक एफजी जाने में 20 दिन, मान लीजिए एफजी से सेल करने में 15 दिन, मान लीजिए सेल्स के बाद डेटर तक उधार जो हमने बेचा उससे पैसे रिकवरी तक में आपको लग गए 20 दिन। अब रिकवरी के बाद आपको कहीं 1500 करोड़ मिलेगा, तो सर 1000 करोड़ लगाओगे आपको 1500 करोड़ मिल जाएंगे, लेकिन समय 10, 20 और 15 कितने होते हैं, प-, 10, 30, 15, 45 और 20, यानी 55 दिनों का फासला है। 65 हो रहा है, 65 डेज का फासला है आपको। यानी आपका पैसा 1000 करोड़ लगाया ना तो आपका पैसा ब्लॉक होने वाला है। होगा ही नहीं, ब्लॉक होगा कितने दिनों के लिए? 65 दिनों के लिए ब्लॉक हो जाएगा। कितना ब्लॉक होगा 65 दिनों के लिए? तो यानी आपको working capital की रिक्वायरमेंट जो है ना 1000 करोड़, वो कितने दिन के लिए चाहिए? 65 डेज के लिए। आप कहीं ना कहीं देखो, ध्यान से देखो, अगर यहां से यहां गया, यहां से यहां गया, यहां से यहां गया, फिर यहां से मान लेते हैं कि ये यहां से यहां आया, फिर अगेन दोबारा से कहानी प्रोसीजर हो जाएगा, फिर से रॉ मटेरियल खरीदेंगे, फिर से लेंगे, फिर वही स-, ये सर्कल जो है देखोगे आप तो कुछ ना कुछ इस टाइप का सर्कल बन गया। और सर्कल को साइकिल बोलते हैं। साइकिल मतलब एक ड्यूरेशन। और ये बिजनेस को चलाने में 55 दिन का हर बार समय लग रहा है, इसलिए चैप्टर का नाम हमारा पड़ गया ऑपरेटिंग। पहले हमने क्या सीख लिया, ये वाला थोड़ा आसान पोर्शन था, ये सिखा दिया मैंने आपको। वैसे हालांकि पहले ये सीखते हैं फिर ये, मैंने सोचा पहले ये सिखा देते हैं। इसमें हमने ये पता तो कर लिया कितने पैसे की जरूरत है, लेकिन अब जो सीखेंगे ये पता करेंगे कि कितने दिनों के लिए जरूरत है। क्या पता करने वाले हैं? जैसे मैंने बोला सर 1000 करोड़ से आप 1500 करोड़ तक जाओगे 65 दिन लगेंगे। लेकिन एक चीज ध्यान रखिए, ऐसा भी पॉसिबल है कि रॉ मटेरियल वालों ने मुझे भी क्रेडिट पे सामान दिया हो। हो सकता नहीं हो सकता, उधार पे दिया हो, हमारा जैसे पेमेंट आएगा हम उसको जाके पेमेंट पकड़ा देंगे। और मान लेते हैं उसने 500 करोड़ रुपए का मुझे उधार सामान दिया था, तो सबसे पहले तो बताइए 65 दिन का टाइम लग रहा है, लेकिन 65 दिन में हमें कुछ टाइम उधार टाइम वाला भी दे रहे हैं, हमें टोटल पैसा आने में 65 दिन लग रहा है, और क्रेडिटर ने बोला कि आप मुझे 10 दिन बाद दे देना पैसा, तो यानी मुझे जो इंतजाम करना है वो करना है 55 दिन के लिए, क्योंकि टोटल 65 फंस रहा है, 10 तो वो टाइम दे ही रहे हैं, तो मुझे 65 दिन का इंतजार, इंतजाम नहीं करना, 55 दिन के लिए इंतजाम करना। अगर मैं बोलूं मुझे working capital कितना चाहिए, तो अब मुझे working capital 1000 करोड़ नहीं चाहिए, कितने चाहिए? 500, क्योंकि 500 तो उधार ही मिल गया, तो उसका कहां से इंतजाम? जो मुझे उधार दे रहा है उसका भी इंतजाम करोगे क्या आप? वो तो मिल गया उधार। आप उस पैसे का इंतजाम करोगे जो आपको मिल नहीं रहा है। बड़ी सिंपल सी बात है। तो सर operating cycle क्या होता है? अब आपको क्या सीखना है, चैप्टर का थीम समझो। बेसिकली हम सीखेंगे कि रॉ मटेरियल कितने टाइम तक होल्ड करना है, डब्ल्यूआईपी में कितने समय तक रहेगा, इसके बाद फिनिश गुड्स बनने में कितना टाइम लगेगा, उसके बाद सेल्स होने में कितना टाइम लगेगा, डेटर से कितना टाइम लगेगा, क्रेडिटर से, सब डेज को हम एक बार प्लस माइनस करेंगे। जैसे आपने यहां मुझे प्लस करके बताया, that is a operating cycle. फिर पूछा जाएगा क्वेश्चन में, बताओ साल में कितनी बार ये operating cycle चलेगा। तो मान लेते हैं आपका निकलता है पैंसठ दिन, और साल में मान लेते हैं आपके तीन सौ पैंसठ दिन है, तो तीन सौ पैंसठ डिवाइडेड बाय पैंसठ करेंगे, पता चल जाएगा साल में कितनी बार ये साइकिल चलने वाला है। तो हम क्वेश्चन भी करेंगे, कुछ पार्ट हम क्वेश्चन के बीच में कर लेंगे। तो बहुत सिंपल सी बात है आपका operating cycle का। एक बार मैं ठीक से फिर से दोबारा से डायग्राम आपको समझा देता हूं कि operating cycle सर कैसे बन गया, ये कैसे नाम इसका operating cycle पड़ गया। तो अगर आप ध्यान दें, आप ध्यान दीजिए, कुछ स्टेप्स देखते हैं, फिर उसके बाद इसके फॉर्मूले को लिखेंगे। मान लेते हैं ये स्टेजेस है जहां पे हमने रॉ मटेरियल खरीदा। रॉ मटेरियल खरीदने के बाद हमारा अगला स्टेजेस आया जहां पे मैंने डब्ल्यूआईपी बनाया, ठीक है ना, जहां पे मैंने क्या किया, डब्ल्यूआईपी बना दिया, और यहां पे हमने रॉ मटेरियल खरीदा। डब्ल्यूआईपी से अगला स्टेजेस आ गया मेरा, जहां पे मैं क्या बनाऊंगा बताओ, एफजी नाम दे रहा हूं मैं, क्या बनाया मैंने, फिनिश गुड्स बना दिया मैंने, ठीक है सर। अब फिनिश गुड्स के बाद क्या बनेगा बताओ, जब माल आपने खरीदा डब्ल्यूआईपी में, फिर इसके बाद क्या करोगे, सेल करोगे यहां पे। तो अगर हम सेल्स करेंगे इसमें भी वक्त लगेगा हमारा, जो सेल्स करने में हमारा वक्त लगा है। इसके बाद फिर क्या करोगे आप, उधार माल जो भी था इसके बाद डेटर बनेगा। अगर नगद बेचा तो यही मिल जाएगा पैसा, अगर नगद नहीं बेचा तो डेटर बनेगा, ये समय लगेगा। डेटर बनने के बाद से आगे फिर से कहानी अगर देखी जाए तो अगर मैं बात करूं डेटर बनने के बाद, फिर से कहानी क्या घूमेगी, आपके पास डेटर से पैसे रिकवर होंगे, कैश, और कैश से फिर क्या खरीद लोगे आप, रॉ मटेरियल से फिर कहां जाएगा, फिर से कहां जाएगा, फिर यहां आएगा और फिर यहां आ जाएगा, फिर पैसे मिलेंगे। अगेन आप ये सर्कल क्या करते जाओगे। और ये सर्कल चला क्यों रहे हैं? अपने बिजनेस को ऑपरेट करने के लिए। इसलिए इस चैप्टर का नाम क्या पड़ गया, operating cycle. ठीक है, अब हमें तय करना है सर यहां से यहां तक की दूरी में कैसे निकालोगे। तो यहां के यहां तक की दूरी के लिए अगर देखा जाए, आप फॉर्मूला मैं यही बना रहा हूं ताकि आपको बेटर क्लियरिटी और अंडरस्टैंडिंग मिल जाए। चलिए देखिए, यहां से यहां तक वक्त करने में आपको चाहिए रॉ मटेरियल। तो रॉ मटेरियल के लिए पता है क्या होगा आपका, होगा रॉ मटेरियल का प्राइस, जितने का रॉ मटेरियल खरीदा है रुपीस में, डिवाइडेड बाय एवरेज, या अलग से करते हैं, रुको अलग से कर लेते हैं। यहां तक आपको क्लियर है? यानी हमें जो फॉर्मूला देखना है वो देखना है रॉ मटेरियल, आरएम का मतलब raw material conversion, raw material के बाद क्या देखना है हमें sir, WIP. Sir WIP conversion period के बाद क्या देखना है, finish goods, finish goods conversion period. अब फिनिश गुड्स के बाद क्या देखना है सर, डेटर सेल्स, जिसको हम डेटर कह दें, कन्वर्जन पीरियड। ये हमारा एक नॉर्मल सा प्रोसीजर रहेगा। ठीक है, अब सबसे पहली बात करते हैं कन्वर्जन पीरियड का मतलब क्या है। एक सेकंड, कन्वर्जन पीरियड का मतलब क्या है देखिए आप, average raw material divided by raw material consume या फिर टोटल परचेज इनटू में 365। ये हम सॉल्व करते हैं तो ये आ जाता है रॉ मटेरियल कन्वर्जन का टाइम, ठीक है ना। अगला अगर आपको डब्ल्यू आई पी चाहिए तो डब्ल्यू आई के लिए चाहिए एवरेज, हम क्वेश्चन करेंगे और क्लियरिटी मिलेगा। W I P divided by cost of production into में 365, ये आ जाएगा हमारा कितना टाइम कन्वर्जन में डब्ल्यू आई पी में जाएगा। एफ जी में क्या चाहिए, average finish goods divided by cost of production या फिर सी ओ जी एस, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं cost of goods sold into में 365। डेज निकालने के लिए हम डेज निकाल रहे हैं ना, तो हर किसी को एक पर्टिकुलर टाइम आएगा और उसको डेज में कन्वर्ट कर देंगे। डेटर के लिए क्या चाहिए, average debtor. Sir average debtor को किससे कन्वर्ट करेंगे, क्रेडिट सेल्स इनटू में 365, ये आ जाएगा जो भी आना है। इसके बाद आगे की कहानी आती है हमारी क्रेडिट परचेज की। सर क्रेडिट परचेज को क्या बोलेंगे, average purchase divided by credit purchase, या परचेज की जगह पे हम जहाँ मैंने परचेज शब्द लिखा है वहाँ पे क्रेडिटर शब्द भी इस्तेमाल हो सकता है, ठीक है ना। मैंने यहाँ डेटर लिखा, यहाँ पे क्रेडिटर, इनटू में 365। समझ में आई बात आपको, यहाँ तक कोई दिक्कत? यानी मान लो, ध्यान देना, इसमें लग रहे हैं 10 दिन, इसमें लग रहे हैं 12 दिन, इसमें लग रहे हैं 13 दिन, इसमें लग रहे हैं 20 दिन। टोटल कितने दिन लग गए? 12 और 13 25, 35 और 20 55। क्रेडिटर का टाइम निकल के आया 5 दिन का, तो यानी मेरा operating cycle पता है कितने दिन का बनेगा?
माइनस हो जाता है। आपको क्रेडिटर दे रहा है तो उतने दिन का तो इंतजाम नहीं करना ना, तो क्रेडिटर क्या होगा, हमेशा माइनस होगा, ठीक है ना। कुछ एक वर्ड ऐसे हैं जो कि इस्तेमाल होगा, अभी प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखेंगे ना तो सारा क्लियर हो जाएगा। जैसे डेफरल पीरियड क्या होता है या आपका कन्वर्जन पीरियड क्या होता है, कुछ अलग अलग टर्म्स आएंगे, जब क्वेश्चन करेंगे तो हमें समझ में आएगा। तो अभी तक क्या है, सबको कन्वर्जन करने के लिए अब ध्यान देना, average raw material, sir average का फॉर्मूला अभी तक नहीं बनाया, जबकि एवरेज हम शुरू से जानते हैं, ओपनिंग कर दो प्लस क्लोजिंग कर दो डिवाइडेड बाई टू, किसी का भी एवरेज है वो लेके आप कर सकते हो, एवरेज आ जाएगा। सर यहाँ पे रॉ मटेरियल कंज्यूम आया तो रॉ मटेरियल कंज्यूम का देख लेते हैं क्या होता है। रॉ मटेरियल कंज्यूम का इधर देख लेते हैं कुछ basic terms. Raw material consume का formula, opening stock plus purchase minus closing stock, वही जो कॉस्टिंग में सीखा था आपने, याद होगा कॉस्ट शीट के अंदर था रॉ मटेरियल कंज्यूम, वही रहेगा। सर यहां पे देखिए मैंने रॉ मटेरियल कंज्यूम लिखा या टोटल परचेज, बात है कि अगर मेरे पास ओपनिंग स्टॉक ना हो और क्लोजिंग स्टॉक है ही नहीं, शुरू किया है अभी, जो खरीदा सब लग गया, तो अल्टीमेटली परचेज ही आ जाएगा ना। तो आपको दोनों में से कुछ भी हो सकता है। सेम आगे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, लगाने का कॉस्ट कितना लगा, कई बार कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन नहीं दिया जाएगा तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड से काम चलाना पड़ेगा, क्योंकि कई बार कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड क्या होता है बताओ, सीओजीएस क्या होता है, सीओजीएस होता है ओपनिंग स्टॉक, परचेज में प्रोडक्शन और माइनस में क्लोजिंग। ये एफजी वाले चल रहे हैं, यानी यहां पे आपका परचेज नहीं आएगा सीओजीएस में, प्रोडक्शन आ जाएगा। तो इतने का आपका ओपनिंग स्टॉक था, प्रोडक्शन इतने का किया, माइनस में क्या आ गया हमारा क्लोजिंग। अगर मान लो ओपनिंग है ही नहीं, क्लोजिंग है ही नहीं, तो अल्टीमेटली क्या आ गया प्रोडक्शन, और प्रोडक्शन इज इक्वल टू क्या आ जाता है सीओजीएस। तो कई बार हम यहाँ पे सीओजीएस इस्तेमाल करेंगे, बाकी प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखते जाएंगे उसके हिसाब से करेंगे हम, ठीक है ना। तो फॉर्मूला वहां पे भी है, यहाँ पे भी है, कुछ क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। मैं फॉर्मूला तो अभी बताता जाऊंगा और उसके हिसाब से करते जाएंगे, कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। बहुत बेसिक तरीके से करिएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और चैप्टर तो देखो मैं कह रहा हूं इतने आसान आसान चैप्टर है एफएम में स्पेशली, नहीं पढ़ोगे ना तो बहुत दिक्कत आ जाएगी।
चलिए क्वेश्चन में कहते हैं कि सर यहाँ पे the relevant information X Y Z limited for the year ended 2009 given है, ठीक है सर। सेल्स दे रखा है और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दे रखा है, ठीक है। आगे कहता है इन्वेंट्री, इन्वेंट्री का मतलब स्टॉक, अकाउंट रिसीवेबल दे रखा है आपको और अकाउंट पेबल दे रखा है। What is the length of net operating cycle, net operating cycle का लेंथ बताइए। तो जो मैंने यहाँ पे निकाला था ना, आप यहाँ ध्यान दीजिए, ये था ग्रॉस operating cycle. इसमें से जब आप क्रेडिटर का टाइम माइनस कर दोगे तो ये आ गया net operating cycle, NOC, net operating cycle, ठीक है ना। तो चलिए सर, इसके बाद कंप्यूट operating cycle कैसे निकालेंगे। तो हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है, जरूरी नहीं है कि डब्ल्यू आई पी हो, क्वेश्चन में डब्ल्यू आई पी नहीं है इसमें। अब यहाँ पे क्या क्या है, सबसे पहले सेल्स है। सेल्स का मतलब सर ये डेटर है, मान लो सारा उधार है। सीओजीएस कहां कहां इस्तेमाल होगा देख लेंगे। इन्वेंट्री का मतलब ये एफजी है सर, बताए नहीं रॉ मटेरियल क्या है, नहीं है, तो हम क्या मानेंगे इन्वेंट्री को, ये एफजी है। इसके बाद अकाउंट रिसीवेबल डेटर का हो गया, ठीक है। और इसके बाद हमारा ट्रेड पेबल क्या हो गया, क्रेडिटर। इनका ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस दे रखा है, तो ये किस काम आएगा सर, एवरेज निकालने के, ठीक है ना। ये किस काम आएगा हमारा, एवरेज निकालने के लिए। तो चलिए मैं operating cycle का लेंथ यहीं पे देखते हैं क्या बनता है हमारा। सबसे पहले रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल का फॉर्मूले में देखो क्या डिमांड करता है। एवरेज रॉ मटेरियल है नहीं, रॉ मटेरियल कंज्यूम भी नहीं है, टोटल परचेज भी नहीं है, तो सर इसके बारे में तो नहीं बताया, तो हो सकता है ये ट्रेडर हो। ये हो गया जीरो डेज। रॉ मटेरियल के बाद डब्ल्यू आई पी, ये भी नहीं है, ये भी, इसमें भी समय नहीं जाएगा क्योंकि ये शायद बना बनाया माल ला के बेच रहा होगा। इसके बाद एफ जी, एफ जी में बताइए, एफ जी तो हमारा डेटर से नहीं बनता मेरे हिसाब से। एफ जी किससे बनता है, इन्वेंट्री भी हमारे पास नहीं पता है, ये रहा, नहीं, इन्वेंट्री ओपनिंग और क्लोजिंग है। इन्वेंट्री कौन सा है हमारे पास, इन्वेंट्री देखिए आपके पास ओपनिंग क्लोजिंग है, एफजी का है ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक। अब यहां पे एफजी में क्या लगेगा बताओ, एवरेज तो हम एफजी का निकाल लेंगे, ठीक है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड ले लो या फिर कॉस्ट ऑफ, दोनों ले सकते हैं। क्या ये गिवन है हमें क्वेश्चन में? सर बिल्कुल गिवन है क्वेश्चन में, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, तो ये निकाल सकते हैं। तो सीओजीएस कितने हैं, फॉर्मूला देखिए आप ध्यान से याद रखिएगा ताकि मैं वहां फॉर्मूला नहीं लिख रहा। Average finish goods divided by COGS into में 365। तो हमारे पास एवरेज फिनिश गुड्स को अगर लेते हैं तो इन्वेंट्री हो जाएगा 9 और इसको प्लस कर दोगे और डिवाइड कर दोगे किससे, 2 से, तो 9 और 2 11, तो कितने आ जाएगा दस हजार, दस हजार पांच सौ, दस हजार। ध्यान से देखिएगा, कोई जल्दी नहीं, एक ही क्वेश्चन हो कोई बात नहीं। दस पांच सौ, ठीक है ना। दस पांच सौ के बाद डिवाइड क्या करना था हमें, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कितने हैं, इंटू में हंड्रेड, नो सॉरी हंड्रेड इतने टाइम से कर रहे हैं वही याद रह जाता है। सिक्सटी फोर, चलो राउंड फिगर करो सिक्सटी एट मानो, ठीक है, क्योंकि दिन तो पॉइंट में हो नहीं सकता। ये क्या निकाल रहे हो, डेज निकाल रहे हो, इसमें तो पॉइंट में हो नहीं सकता सर, मतलब तीन दिन three point five, three point four days मानो, या तो अपर राउंड फिगर कर दो या लोअर कर दो, फर्क नहीं पड़ेगा, एक आध दिन का फर्क आएगा। एफजी के बाद क्या आता है हमारा अगला स्टेप, डेटर। सर डेटर का फॉर्मूला देखिए ध्यान से, क्या कहता है डेटर के लिए, average debtor divided by credit. Sir क्या एवरेज डेटर है हमारे पास, निकाल लेंगे, ये रहा ना, डिवाइडेड बाय टू, तो 16 और 12 28 डिवाइडेड बाय टू कितने होते हैं, 14,000, सही जोड़ा था मैंने। डिवाइडेड बाय क्या आता है हमारा, सेल्स, क्रेडिट सेल्स। तो सर सेल्स दे रखा है तो क्रेडिट ही मानो, कितने हैं बताओ, 80 इंटू में 365। मैं इसको क्वेश्चन को थोड़ा छोटा कर देता हूं, बताइए क्या आ रहा है क्वेश्चन में। अब एक बात और ध्यान रखना है आपको, कहीं क्वेश्चन में ये तो नहीं बोला कि 360 मानो, ये ध्यान रखना है। कितने बन गए, 63 डेज, और ये भी डेज। चलिए डेटर हो गया, डेटर के बाद तो अब क्या करेंगे, इसमें से टोटल हमारा देखा जाए टाइम कितना लग रहा है सर, टोटल टाइम लग रहा है 68 और 63, 131 दिन। ये हमारे पैसे फंस जाएंगे, जिसमें से हमें कुछ टाइम का मोहलत मिलने वाला है। कौन देगा, क्रेडिटर। तो नेट में टाइम देखना है, तो यहां से माइनस कर देंगे हम, जिसको हमने बोला था creditor conversion period, creditor conversion period, ठीक है। क्या फॉर्मूला होगा, एवरेज क्रेडिटर, अकाउंट पेबल को ही क्रेडिटर बोलते हैं, तो 17 का क्या हो जाएगा 85। मैं डायरेक्ट कर रहा हूं, 85 किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए, 85 किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए।
काफी बच्चों के आंसर भी आ रहे हैं, 85 सबको क्लियर है ना। चलिए डिवाइडेड बाय क्या करेंगे हम, क्रेडिट नहीं सेल थोड़ी होता है, क्या होता है क्रेडिट परचेज। तो सर जो कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड होता है, जो cost, cost of good sold होता है जितने का हमने सामान, अब देखिए सबसे पहले देखिए परचेज कैसे निकलेगा। डाउट, डाउट सबसे लास्ट में मैं लूँगा, अभी हैंड रेज का कोई आंसर नहीं दूँगा मैं। जिसका डाउट है सबसे लास्ट में लिया जाएगा, चैट में डाल दीजिए, पहले मुझे करने दीजिए आप। तो सर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ध्यान दीजिए, हमें क्या चाहिए, परचेज चाहिए डिवाइड में। परचेज के लिए आप ध्यान दो सीओजीएस का formula, COGS is equal to opening stock plus minus closing stock. भाई मैंने बोला अभी नहीं लेंगे, मैं चैट बंद कर देता हूं। माइनस क्लोजिंग, तो सीओजीएस क्या है सर, सीओजीएस हमें दे रखा है क्वेश्चन में 56। समझिए क्वेश्चन को, ओपनिंग स्टॉक पता है, एफजी वाला ही चल रहा है ना, 9000। परचेज नहीं पता एक्स, क्लोजिंग स्टॉक पता है कितने, परचेज आ गया, क्या आएगा परचेज सॉल्व करने के बाद, परचेज आ गया आपका 59। सर यही परचेज आ जाएगा हमारा यहाँ, और गुणा में क्या आ गया यहाँ पे 52 डेज, माइनस करिए नेट operating cycle कितने 79। अब जिस जिसका डाउट होगा मैं लूँगा, ऐसा नहीं कह रहा कि डाउट नहीं लूँगा। फॉर्मूला मैंने यहाँ लिखा था और ये लिखा था। अब क्वेश्चन करने का एक बार स्टाइल भी बता दूं, जो मैंने फॉर्मेट फॉलो किया हुआ है नोट्स के अंदर वही आपको फॉलो करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे क्या करा है, सिंपली कर रखा है। यहाँ हमारा क्या आंसर आ रहा था 79, यहाँ पूरा पॉइंट ले लिया 79 80 डेज, तो चलेगा। जिसने 79 भी लिखा उसका भी 100% ठीक है, जिसने जो भी लिखा है। वर्किंग नोट में ये दिखाना पड़ेगा आपको कि एवरेज इन्वेंट्री ऐसे निकाला है, एवरेज रिसीवेबल ऐसे निकाला है, सीओजीएस। देखिए परचेज का भी मैंने यहाँ पे निकाल के बताया कि कैसे निकाला है हमने परचेज। और इसको बेहतर प्रेजेंटेशन के लिए आप क्या कर सकते हैं, एक तो ये तरीका किया हुआ है, प्रेजेंटेशन भी सीख लीजिए क्योंकि हर क्वेश्चन में सेम प्रेजेंटेशन फॉलो करेंगे। मैं एक प्रेजेंटेशन आपको बता देता हूं।
प्रेजेंटेशन जो रखना है, ये लाइन खींचा आपने, अगला क्वेश्चन मैं इसी प्रेजेंटेशन में कर दूंगा। यहां रखेंगे हम वर्किंग नोट, ये रहेगा हमारा, यहीं पे रहेगा वर्किंग नोट, यहां पे आएगा हमारा डेज, यहां पे पर्टिकुलर, और ये रहेगा operating cycle. पिछले वाले क्वेश्चन को प्रेजेंटेशन में करने से बेटर है मैं नया क्वेश्चन एक करूंगा। अभी मैं एक बार डाउट ले लेता हूं। क्या करेंगे, रॉ मटेरियल, यहाँ वर्किंग नोट करा, डेज लिख दिया। फिर यहाँ पे क्या आएगा, रॉ मटेरियल का W I P, working note करा, डेज लिख दिया, एफ जी वर्किंग नोट करा, डेज, डेटर और माइनस में नेट करके दिखा दिया। एक ही पेज पे आपका साफ सुथरा काम हो जाएगा। चलिए अब डाउट ले लेते हैं एक बार, किस किस का क्या डाउट है।